Barish Ke dino me fondant cake को कैसे आप सही तरीके से कस्टमर को दे सकते हैं, क्या करना है, क्या उपाय ऐसी करें जिससे fondant आपका सही सलामत रहे और आप उसे पहले से बनाकर रख भी सकते हैं, इस वीडियो में मैंने बताया है। तो चलिए वीडियो को पूरा देखिए, स्किप मत कीजिएगा क्योंकि मैं बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक बताने वाली हूँ। एक कप वनीला प्रीमिक्स मैंने लिया था, लेकिन वो थोड़ा मुझे कम लगा क्योंकि आज मैं वनीला केक बनाने वाली हूँ। तो वनीला केक के लिए हमें 200 ग्राम के करीब प्रीमिक्स लेना पड़ता है। वैसे मैं नॉर्मल केक के लिए 170 ग्राम से 150 ग्राम तक ही लेती हूँ। केक के ऊपर डिपेंड करता है, फीलिंग के ऊपर डिपेंड करता है कि हमें प्रीमिक्स कितना लेना है। लेकिन आज वनीला केक का ऑर्डर था तो उसके लिए मैंने 200 ग्राम के करीब प्रीमिक्स लिया है और उसे आधा पानी डाला है। वन टीस्पून रिफाइंड ऑयल के साथ मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद ओटीजी में प्रीहीट जो ओटीजी मैंने करके रखा था उसमें मैंने इसे 40 मिनट के लिए बेक किया है। 160 डिग्री पे मैंने प्रीहीट भी किया था, 160 डिग्री पे मैंने इसे 40 मिनट के लिए बेक कर लिया है। यहाँ पे मैंने डेढ़ कप के बराबर क्रीम लिया है क्योंकि मुझे तो इस केक में एक कप Whipping Cream लगने वाला है, लेकिन मुझे कुछ कप केक्स भी बनाने थे जिसके लिए मैंने आधा कप एक्स्ट्रा Whipping Cream को अच्छी तरीके से व्हिप्ड कर लिया है। वनीला केक को तो आप ऐसे भी सिर्फ स्पंज और क्रीम के साथ बना सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा सा फ्लेवर लाने के लिए मैंने यहाँ पे कंडेंस्ड मिल्क का यूज़ किया है। क्रम कोट करने के लिए मैंने थोड़ा सा क्रीम निकाला है, उसमें कंडेंस्ड मिल्क अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है अगर आप कंडेंस्ड मिल्क यूज़ करते हैं तो। आप अगर नहीं करना चाहते हैं तो आप नहीं भी कर सकते हैं क्योंकि केक के प्राइस के ऊपर होता है कि आपको क्या यूज़ करना है और क्या यूज़ नहीं करना है। अगर आपको अच्छा पैसा मिलता है तो आप सारी चीज़ों का यूज़ करें जिससे फ्लेवर आपका अच्छा आए और कस्टमर आपके केक को पसंद करे। लेकिन अगर कम पैसे में आपको केक देना है तो आप कंडेंस्ड मिल्क को स्किप भी कर सकते हैं। और और भी फ्लेवर लाने के लिए और भी टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे वाइट चोको चिप्स का यूज़ किया है। और पहले लेयर को डालने के बाद मैंने इस पर हल्का सा पानी डाला, सोक किया, फिर कंडेंस मिल्क मिक्स किया हुआ क्रीम इस पर डाला, चोको चिप्स डाला, फिर नेक्स्ट लेयर रखा और फिर इसी प्रोसेस को मैं आगे दोहराऊंगी। और तीनों लेयर को मैं रखने के बाद क्रम कोट करूंगी और 15 से 20 मिनट तक इसे फ्रिज में सेट होने के लिए छोड़ दूंगी। बारिश का मौसम हो, उमस वाली गर्मी हो तो उसमें केक बनाना बहुत ही मुश्किल काम हो जाता है। अगर आपके पास एसी रूम है तब तो आपके लिए बहुत ही आसानी है, लेकिन अगर आप किचन में मेरी तरह काम कर रहे हो तो आपके लिए बहुत ही मुश्किल होने वाली है।
इस केक के बनाने के बाद मैंने जब एक केक बनाया था उसमें मुझे क्रीम से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम आई, जो कि मैंने किचन में काम कर रही थी और क्रीम मेरा बिल्कुल भी बीट नहीं हो रहा था। तो अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम होता है तो आप मेरे आने वाली वीडियो को ज़रूर देखें। मैंने उसमें उसका सॉल्यूशन भी बताया है, तो उस चीज़ को आप ज़रूर देखें अगर आपको भी इस उमस वाली गर्मी में प्रॉब्लम होती है तो। अब नेक्स्ट इस केक से रिलेटेड है कि अगर आपके पास कोई फ़ोटो केक आता है, इस तरीके का कार्टून कैरेक्टर आता है और आपके पास कोई भी साधन नहीं है कि आप इसका प्रिंट आउट कराएं या इसको कैसे आप मैनेज करेंगे, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक पेपर लिया है, पेंसिल लिया है और अपने मोबाइल में जो फ़ोटो मुझे चाहिए था मैंने गूगल से डाउनलोड किया है। और एक केक के साइज़ के अनुसार आपको इसको स्क्रीन पे बड़ा करके और इस तरीके से आपको एक कागज़ पे इसका हल्का हल्का पेंसिल से करते हुए एक प्रिंट निकाल लेना है, क्योंकि अगर आप प्रिंट आउट कराने ले जाएंगे तो उसमें टाइम भी वेस्ट होगा और पैसा भी जाएगा। लेकिन आप इस तरीके से गूगल से डाउनलोड करने के बाद एक पेपर पे इस तरीके से डिज़ाइन बना सकते हैं। अगर आपके पास एक से डेढ़ के जी के केक का ऑर्डर आता है तो आप इसको और भी जूम करके और थोड़ा बड़ा बड़ा बनाएं। मेरे पास हाफ के जी के केक का ऑर्डर था, इसलिए मैंने उसी साइज़ से रिलेटेड इस तरीके से मोबाइल से ही मैंने प्रिंट निकाल लिया है। और पहले मोबाइल पे आप डार्क से ना करें, बिल्कुल लाइट लाइट पेंसिल से कर लें और उसके बाद आप इस तरीके से इसका डार्क कर लें ताकि आपको बनाने में आसानी हो। और इस तरीके से आप कोई भी डिज़ाइन केक के ऊपर जो डालना हो, fondant से बनाना हो, उसके लिए आप इस तरीके से प्रिंट अपने आप निकाल सकते हैं। मेरे पास अभी कोई था नहीं कि मैं प्रिंट आउट करूं या कुछ भी करूं। आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इसे बना लिया है और केक के साइज़ के हिसाब से आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। अब मुझे इस कार्टून कैरेक्टर के हिसाब से उसका कलर चाहिए था, तो मैंने यहाँ पे तीन कलर का यूज़ किया है, रॉयल ब्लू और ब्लैक, साथ में मैंने रेड का भी यूज़ किया है। रॉयल ब्लू थोड़ा ज़्यादा लेंगे और रेड उससे थोड़ा सा कम लेंगे। और आप देख सकते हैं ब्लैक को बस मैंने थोड़ा थोड़ा टच कराया है, बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, बहुत हल्का सा ब्लैक लेना है। और उसके बाद मुझे थोड़ा सा रॉयल ब्लू और कम लगा था तो मैंने इसमें डालकर और इस तरीके का कलर तैयार कर लिया है। और अब मैंने इसमें डाला है टाइलोस पाउडर। उसके बाद मैंने थोड़ा सा ये कॉर्नफ्लोर डालकर और इसे मिक्स कर लिया है, एक अच्छा डो तैयार कर लिया है fondant का। और अब इसके बाद मैं इस कैरेक्टर को कट करूँगी।
और इस तरीके से मैं इसे कट कर लूँगी। कट करने के बाद जो कलर मैंने तैयार किया है उससे मैं अच्छी तरीके से राउंड शेप में बेल लूँगी और बेलने के बाद मैं इस को इसके ऊपर रखूँगी और इसके हिसाब से कट कर लूँगी इस तरीके से। यहाँ पे मैं बिना एसी के ही काम कर रही हूँ। बारिश का समय है और बहुत ही chipchip हो रही है। आप देख सकते हैं साइड में मैंने जिस बच्चे का केक है उसका नाम भी लिख के रखा है और उस पे भी कोई चिपचिपाहट नहीं आ रही है। और इसका रीज़न मैं बताऊंगी कि क्यों इस fondant को यूज़ करें। अगर बारिश के समय में यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा सा आप कॉर्नफ्लोर भी मिक्स कर सकते हैं, बहुत थोड़ा सा, और टाइलोस पाउडर भी मिक्स करें। हालांकि थोड़ी देर बनाने के बाद बनाते बनाते ही आपका fondant chipchip करने लगेगा थोड़ा। और अगर एसी रूम में आप काम कर रहे हैं तो ये बिल्कुल भी नहीं करेगा और सही तरीके से ड्राई भी होगा। लेकिन इसको सही तरीके से रखने के लिए आपको मैं आगे उपाय बताऊंगी जो मैंने किया है। आज मैंने एक और केक बनाया है जिसमें बहुत ज़्यादा fondant का काम था और उसकी भी वीडियो मैं शेयर करूंगी। उसमें और ज़्यादा मैंने डिटेल में बताया है कि मैंने उसे कैसे रखा था। fondant का काम होता है और उसमें आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला होता है, तो आपको इससे एक दो दिन पहले ही बनाना पड़ता है, चाहे आपको ड्राई करना हो चाहे आपको इसे बनाकर रखना हो। आपको दो तीन दिन पहले इसे बनाकर रखने के लिए जो उपाय करना है वो मैं बताऊंगी। ये fondant जो है कार्टून कैरेक्टर मैंने दो दिन पहले बनाकर रखा था और अगर बारिश के दिन में आप पहले से बनाकर रखते तो ये काफ़ी chipchip हो जाएगा दो तीन दिन पहले बनाने से। और अगर आप गर्मी में या ठंड के मौसम में fondant को एक दो दिन पहले बनाते हैं तो वो अच्छी तरीके से ड्राई होता है और केक के ऊपर काफ़ी अच्छी तरीके से सेट भी हो जाता है, कोई चिपचिपाहट नहीं होती है। लेकिन बारिश के दिनों में आप इसे खुला नहीं रख सकते हैं, इसीलिए मैंने इसे बनाने के बाद एक एयर टाइट बॉक्स में रखा था। और सबसे पहले आप नीचे में पार्चमेंट पेपर डालें और पार्चमेंट पेपर डालने के बाद आप इस fondant को रख सकते हैं उसके ऊपर। और उसके बाद जो भी fondant वर्क किया है आपने, जो भी टॉपर बनाया है उसको आप एक एयर टाइट बॉक्स में इस तरीके से रखें और इसे एयर टाइट बॉक्स में तब तक बंद रखें जब तक कि आपको ज़रूरत ना हो। आपको इसे barish Ke dino me खुला नहीं छोड़ना है। आप fondant का टॉपर दो तीन दिन पहले बनाकर इस तरीके से रख सकते हैं अगर आपको पहले से ऑर्डर मिलता है तो, क्योंकि एट ए टाइम fondant का काम करके देने में टाइम भी लगता है और वो सही भी नहीं रहता है। तो आप भी इसी तरीके से एयर टाइट कंटेनर में नीचे आप ज़रूर से ज़रूर पार्चमेंट पेपर या फिर बटर पेपर डाल दें। मेरे हिसाब से पार्चमेंट पेपर हो तो ज़्यादा बेस्ट है। केक की आइसिंग करने के बाद मैंने इसे तीन से चार घंटे तक फ्रिज में सेट होने दिया था, क्योंकि अगर केक अच्छी तरीके से फ्रिज में सेट रहेगा तो fondant को ऊपर रखने में आसानी होगी और fondant तुरंत से chipchip नहीं होगा। तो कोशिश करें अगर आपको fondant का काम करना है तो फ्रिज में केक को अच्छी तरीके से सेट होने दें। आप देखेंगे कि अभी मैं इस fondant के topper को रखने के बाद फिर से उठा रही हूँ और कोई भी दिक्कत नहीं आई। आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आई। मुझसे थोड़ा सा गलत सेट हो गया था तो मैंने इसे फिर से उठाया और सिर्फ ये इस कारण से हुआ है क्योंकि जो केक है मेरा वो अच्छी तरीके से फ्रिज में सेट हो चुका है। इसका एक्स्ट्रा जो पानी है क्रीम में वो फ्रिज में हट चुका है। उसके बाद मैंने इसे सेट किया है और आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छा सेट हुआ है। तो आप भी इसी तरीके से barish Ke dino me fondant का काम करें। और ये देखिए, जब भी आपको fondant का केक देना हो 10 से 15 मिनट पहले सेट करें fondant को और उसके बाद कस्टमर को तुरंत दे दें। पहले से सेट करके नहीं रखना है।